RRB constable की जो फॉर्म आई है, अगर आप उसमें जो है वो OBC category से बिलोंग करते हो तो आपको जो है 27% का reservation लेने के लिए आपको इस फॉर्मेट पे अपना सर्टिफिकेट बनवाना होगा। अब इसके लिए जो आपका सर्टिफिकेट है वो फोर्टीन्थ मई 2024 से पहले बना होना चाहिए। तो इसके बारे में पूरी जानकारी मैं दूंगा, so watch this video till end. तो देखो इसके लिए जो है वो क्या है कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो ये वाले फॉर्मेट पे बना होना चाहिए। और यहाँ पे आप देखोगे कि जो last date of form filling है वो 14/5/2024 है, यानी कि आपका सर्टिफिकेट इससे पहले बना होना चाहिए। अब देखो कि आपका जो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये आ चुकी है और इसी के अनुसार जो है वो मैं पीडीएफ खोला हुआ हूँ, इसी में आपको जो है वो सब कुछ लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप आओगे नीचे तो देखोगे कि टोटल वैकेंसी अराउंड 4208 है और इसमें जो है वो नीचे में 5 नंबर जो पॉइंट है, तो इसमें 5 नंबर पॉइंट में देखोगे कि सीधा लिखा हुआ है कि जो crucial date for claim of SC ST OBC EWS जो सर्टिफिकेट है वो है लास्ट, वो है closing date of submission of online application. तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो इससे पहले बना होना चाहिए। ओके, अब यहाँ पे आप जो है वो OBC NCL की मैं बात कर रहा हूँ, तो देखो OBC NCL में और नीचे स्क्रॉल करूँगा तो उसमें ये भी लिखा हुआ है कि आपका जो फैमिली इनकम है वो लेस देन 8 लाख पर एनम रहना चाहिए और आप मीन्स क्रीमी लेयर में नहीं बिलोंग करने चाहिए। क्रीमी लेयर वो होता है जिसका जो फैमिली इनकम है वो greater than 8 lakh per annum होता है, मतलब एक साल में आपकी जो परिवार की आय है वो 8 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और साथ ही जो है वो आप अदर कैटेगरी से नहीं बिलोंग करते हो, यानी कि EWS, SC, ST, इससे भी reservation आप नहीं ले रहे होगे। ओके, सो यहाँ पे आप देखो कि ये वाली जो है वो पॉइंट क्लियरली मेंशन्ड है और इसके सब्सिक्वेंट में भी जो है वो पॉइंट लिखा गया हुआ है। और साथ ही एक बात और कि अगर आप जो है वो लेटर स्टेजेस में अगर जो है वो OBC category certificate नहीं दे पाते हो तो आपको जो है वो UR के तरह जो है वो ट्रीट किया जाएगा। तो आ, सही हो कि आप जो है वो अपना OBC NCL certificate बनवा लो। और साथ ही जो है वो आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट भी जो है वो रखना है। सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट कैसा होगा उसका फॉर्मेट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखो ये जो एनेक्सर 2A है ऐसा ही आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्मेट होगा। इसमें जो है वो क्या चीज़ें कैसे भरनी है वो भी मैं आपको आगे बताऊँगा, लेकिन इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा और भी जानकारी दे दूँ कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो तो आप Acharya Prashant की वीडियोज़ देख सकते हो। ये जो है वो आपके लिए लाइफ चेंजिंग वीडियोज़ हो सकती हैं, आपके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन इस पर आपको मिलेगा। और अगर आप कैरियर रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछना चाहते हो तो काफ़ी इनकी वीडियोस मोटिवेशनल और इंस्पिरेशनल होती है, तो आप इसे पढ़ोगे सुनोगे तो आपको जो है वो काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो आप एक बार यूट्यूब पे सर्च करना Acharya Prashant for Students, तो आपको जो है वो काफ़ी इनकी सारी वीडियोज़ मिलेगी, तो आप जो है वो इसे देख कर समझ सकते हो और आपके लिए जो है वो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। लौटते हैं अपने वीडियो पे, मेन पॉइंट पे। तो देखो यहाँ पे जो है वो जो ये डिक्लेरेशन का फॉर्मेट है ये आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना या फिर आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, फिर आपको जो है अपना एड्रेस लिखना है और फिर जो है वो आपको अपना ये जो है वो कास्ट लिखना है।
सॉरी, और यहाँ पे जो है वो अपना आपको सिग्नेचर लिखना है, सिग्नेचर करना है, नेम ऑफ द कैंडिडेट यहाँ पे फिल करना है, आरआरबी का रोल नंबर, फिर प्लेस मीन्स आप जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है उसका डिस्ट्रिक्ट और लिख देना, उतना भी चलेगा, और डेट मीन्स जिस दिन आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो। तो ये सभी कुछ जो है वो इस पर फिल होना चाहिए। ओके, एनेक्सर टू ए पे। और जो टू है एनेक्सर टू, इसमें जो है वो आपको अपना सर्टिफिकेट बनवाना है। तो ये सर्टिफिकेट अगर आपको नहीं मालूम है कि OBC NCL certificate कैसे बनता है तो उसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दी है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हो। और इसके लिए जो है वो आपको बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर बहुत पुराना सर्टिफिकेट है तो आप एक नया सर्टिफिकेट बनवा लो फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद, वो आपका काम हो जाएगा उससे। लेकिन अगर आपके पास सर्टिफिकेट 2022 से के बाद है तो वो भी चल सकता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, लेकिन अगर आप एकदम रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो आप एक अप्रैल 2024 के बाद जो है वो एक नया सर्टिफिकेट बनवा लो। ओके, सो आई होप कि आपको जो भी जानकारी है वो सभी मैंने आपको दे दी। फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है तो आप जो है वो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। RPF constable की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अराउंड जो 663 टोटल टेस्ट हैं और अराउंड 2 लाख स्टूडेंट्स यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसमें जो है वो आपको 30 सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे और 55 PYQ RPF के। तो आपको जो है पूरी जानकारी मैं दे देता हूँ। तो देखो आप जो है वो टेस्ट बुक ऐप से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो और मॉक टेस्ट भी लगा सकते हो। अगर आप एसआई के लिए भी जो है वो फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो उसकी भी यहाँ पे मॉक टेस्ट आप सेम प्राइस में जो है एक बार पैसे दोगे तो दोनों की तैयारी आप कर सकते हो। तो इसलिए जो है वो आपको टेस्ट बुक से अपनी तैयारी करनी चाहिए। अब यहाँ प्रीवियस ईयर की बात करो तो देखो यहाँ पे जो है वो 2018 और उससे पहले के जो टेस्ट हुए हैं उन सभी की जो है आपको मॉक टेस्ट देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे जो है वो मॉक टेस्ट में आपको full test, chapter wise test और सेक्शनल टेस्ट ये सभी भी रहते हैं। मैं इसकी अगर प्राइसिंग की बात करूँ तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो वन ईयर के लिए 499 और टू इयर्स के लिए 649 होती है। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे देता हूँ JBYY16। इस वाले कूपन कोड को आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो टेन टू ट्वेंटी परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो आपको जो है वो क्या करना है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लॉगिन कर लेना। और उसके बाद जो है वो आप ये पास जब परचेस करोगे तो आपको कूपन कोड में अप्लाई कूपन पे टैप करके कूपन कोड इंटर कर देना। अब यहाँ पे फिर मैं बात करता हूँ कि देखो कांस्टेबल वाले में अगर आप आओगे तो यहाँ पे सिर्फ आप आरपीएफ के कांस्टेबल की ही एग्जाम की तैयारी नहीं कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास जितने भी एग्जामिनेशन दिखाई दे रही है, एसएससी, बैंकिंग, टीचिंग या फिर जितने भी एग्जामिनेशन है, इन सभी की आप जो है वो तैयारी कर सकते हो एक बार पास परचेज करके। मतलब कि एक बार अगर आप छः सौ उनचास रुपये है उसमें डिस्काउंट कूपन कोड लगाने के बाद लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ के आसपास आपको मिल जाएगी। तो आप जो है वो पाँच सौ रुपये में दो साल के लिए किसी भी एग्जामिनेशन की मॉक टेस्ट दे सकते हो। तो है ना ये अच्छे फ़ायदे का सौदा। इसलिए जो है वो आपको टेक्स्ट बुक से अपनी तैयारी करनी चाहिए। और यहाँ पे बहुत अच्छे खासे स्टूडेंट्स रहते हैं तो आपको एक कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट भी मिलता है।